Hello friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको एक सिंगल हैंकी से बहुत ही प्यारे बेबी के लिए बूट्स बताऊंगी, न्यू बॉर्न के लिए। तो ये मैंने हैंकी ली है, लेडीज़ हैंकी है और ये फ़र वाली हैंकी है। इससे बूट्स बहुत सॉफ्ट बनते हैं। तो इसको फोल्ड करना है और इसे कट कर लेना। तो पूरे हैंकी को सेट करिए और बीच से कट कर लीजिए। इसका एक पार्ट लिया मैंने, इसको ऐसे फोल्ड किया, रॉन्ग साइड ऊपर है, खुला वाला एरिया है ये। थ्री इंच पे यहाँ निशान लगाएंगे और टू पॉइंट फाइव इंच पे यहाँ निशान लगाएंगे। निशान को निशान से मिलाते हुए राउंड शेप देनी है हमें। तो मैंने राउंड शेप दिया। ये ये थ्री इंच का एरिया है, ये टू पॉइंट फाइव इंच का एरिया है। यहाँ से हल्का सा राउंड देंगे और निशान जो लगाया था सबको कट कर लेंगे। यहाँ से भी कट कर लेंगे, यहाँ से भी हल्का शेप दे देंगे। स्टिच करेंगे तो वो ऑटोमेटिक गोलाई आ जाएगी। अब क्या करना है, हल्का सा गोलाई हमें यहाँ भी दे देना है। तो हमारे ये बूट्स बन गए हैं। पहले पे मार्क कर लिया है तो दूसरे पे ज़रूरत नहीं है, ऐसे रख के दूसरे पार्ट पे भी कट कर लेंगे। और जो ये निशान थोड़ा सा गोलाई वाला था इसको भी ऐसे कट कर लेंगे। तो दोनों पार्ट की कटिंग हो गई है। अब इस तरह से फोल्ड करना है और हमें स्टिच करना है। फोल्ड इतना करना है कि इलास्टिक इंसर्ट हो जाए ईजिली। तो ये इलास्टिक बहुत सॉफ्ट वाली लेनी है हमें, जो हम मास्क वगैरह में यूज़ करते हैं, बेबीज़ के लिए सही रहेगा। दोनों पार्ट्स को ऐसे ही स्टिच कर लेंगे फोल्ड करके। तो ये मैंने स्टिच कर लिया और मैं इलास्टिक इंसर्ट करूँगी। अब तो मैं इलास्टिक इंसर्ट कर रही हूँ। इसका एक पार्ट पहले फिक्स कर लेंगे ताकि ये रिंकल्स डालते समय हिल बाहर अंदर ना चला जाए। यहाँ पे मैंने फिक्स कर लिया। फिक्स करने के बाद इस तरह से हमें खींचना है इलास्टिक को, कपड़े को पीछे की तरफ खींचना है। देखिए रिंकल्स ईजिली पड़ रहे हैं। इलास्टिक इतनी डाली जाती है जितने में पूरा कपड़ा सेट हो जाए। ये देखिए तो बिल्कुल परफेक्ट है। दूसरा पार्ट भी हम ऐसे फिक्स कर लेंगे। देखिए 4.5 इंच की इलास्टिक है। इस तरह से हमें चार तीनों तरफ से ऐसे स्टिच करना है। रिंकल्स बराबर कर लीजिएगा और ये उल्टी साइड है, पूरा स्टिच लगाना है हमें। तो हल्का सा गोलाई देते हुए पूरा स्टिच कर लेंगे। और दूसरे बूट्स में भी हमें यही प्रोसेस करना है, इलास्टिक इंसर्ट करना और स्टिच करना है। देखिए स्टिच हो गया, मैं इसको पलट लूँगी अब। तो ये बूट्स हमारे रेडी हो गए। इसी तरह दूसरा भी स्टिच कर लिया और पलट लिया। देखिए दोनों बूट्स हमारे रेडी हो गए। तो बिल्कुल सुपर सॉफ्ट, बहुत ही इजी तरीके से बताया है मैंने हैंकी से। बेबीज़ के लिए बहुत अच्छा है, मार्केट में कॉस्टली मिलते हैं। तो इस तरह से आप बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.